YouTube app पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
पति पत्नी और वो का रिश्ता अब अपराध नहीं है। supreme court ने एडल्टरी यानी कि विवाहेतर संबंध को अपराध के दायरे से बाहर कर दिया है। कोर्ट ने I P C की धारा चार सौ सत्तानवे में एडल्टरी को अपराध बताने वाले प्रावधान को असंवैधानिक करार दिया। गुरुवार को chief justice Deepak Mishra, justice A M Khanwilkar, justice Indu Malhotra, justice Chandrachud और जस्टिस आर एफ नरीमन की पांच जजों की बेंच ने यह फैसला सुनाया। कोर्ट ने हालांकि कहा कि एडल्टरी तलाक का आधार रहेगा और इसके चलते खुदकुशी के मामले में उकसाने का केस भी दर्ज हो सकेगा। ये ऐतिहासिक फैसला सुनाते हुए कोर्ट ने महिलाओं की इच्छा, अधिकार और सम्मान को सर्वोच्च बताया और कहा कि पति महिला का मालिक नहीं होता है। एडल्टरी पर supreme court का ये बड़ा फैसला आया है जो आपको बता रहे हैं। एडल्टरी अब अपराध की श्रेणी में नहीं आएगा, ये supreme court ने कहा है। विवाहेतर संबंध एडल्टरी को कहा जाता है और अब इसे अपराध के दायरे से बाहर किया है supreme court ने। साथ ही अदालत ने यह भी कहा कि महिला की गरिमा सबसे ऊपर है। हालांकि supreme court ने साथ ही साथ ये भी कहा कि एडल्टरी को तलाक के लिए एक आधार माना जा सकता है और आत्महत्या के लिए उकसाने का एक जरिया, एक वेपन, एक आधार भी इसे माना जा सकता है। तो एक बड़ा फैसला आया, महिलाओं की गरिमा सबसे ऊपर, कोर्ट ने ये कहते हुए एडल्टरी को, विवाहितर संबंधों को अपराध की श्रेणी से बाहर रखा है। एडल्टरी अब अपराध नहीं है supreme court के मुताबिक, विवाह से अलग संबंध अब अपराध नहीं। और हमारे साथ विभाकर मिश्रा साहब जुड़े हैं, supreme court के वकील हैं। इस अहम और संवेदनशील मामले पर हम उनका रुख करेंगे यहाँ पर। मिश्रा साहब, supreme court का ये फैसला कि एडल्टरी को, विवाहितर संबंध को अब अपराध की श्रेणी से बाहर रखा जाएगा। मिश्रा साहब, हमारी आवाज मिल रही है आपको? वापस कोशिश करेंगे विभाकर मिश्रा से हमारा संपर्क हो। आपको बता दें इस बीच की विवाहितर संबंध को अपराध के दायरे से बाहर रखा है कोर्ट ने। हालांकि अदालत ने साथ साथ ये भी कहा कि एडल्टरी को तलाक का आधार माना जा सकता है, साथ ही खुदकुशी के लिए उकसाने का एक आधार, एक जरिया भी इसे माना जाएगा। ये अहम खबर आज की बता रहे हैं आपको चार बड़ी खबरों में। कोर्ट ने साथ ही ये भी कहा कि पति महिला का मालिक नहीं है, औरत की, महिला की सम्मान को सर्वोपरि बताया अदालत ने। इस तरह से एक ऐतिहासिक फैसला अदालत ने दिया है।
आपको बता दें कि पांच जजों की बेंच ने ये फैसला सुनाया है। अहम खबर आज की आपको बता रहे हैं। महिलाओं के लिए फैसला किस तरह से साबित होगा, महिलाएं इसे कैसे लेंगी, ये तमाम चीजें देखने वाली बात होंगी। कोर्ट ने I P C की धारा चार सौ सत्तानवे में एडल्टरी को अपराध बताने वाले प्रावधान को असंवैधानिक करार दिया। गुरुवार को chief justice Deepak Mishra, justice A M Khanwilkar, justice Indu Malhotra, justice Chandrachud और जस्टिस आर एफ नरीमन की पांच जजों की बेंच ने यह फैसला सुनाया। कोर्ट ने हालांकि यह भी कहा कि एडल्टरी तलाक का आधार रहेगा और इसके चलते खुदकुशी के मामले में उकसाने का केस भी दर्ज हो सकेगा। यह ऐतिहासिक फैसला सुनाते हुए कोर्ट ने महिलाओं की इच्छा, अधिकार और सम्मान को सर्वोच्च बताया और कहा कि पति महिला का मालिक नहीं होता है। तो कुल मिलाकर एक ऐतिहासिक फैसला इसे माना जा रहा है।